नमस्कार दोस्तों, भारतीय किसान यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस video में हम जीरे की बुआई से लेकर अंत तक संपूर्ण जानकारी के बारे में चर्चा करेंगे, जिसमें हर एक जानकारी वैज्ञानिक होगी। यानी दोस्तों, जीरे की वैज्ञानिक खेती के बारे में चर्चा करेंगे, जिसमें जीरे की खेती की सामान्य जानकारी, बुआई से अंत तक खाद उर्वरकों की मात्रा व उनको देने का समय, बीज एवं बीज उपचार, बम्पर पैदावार देने वाली बेस्ट किस्में, सिंचाइयों की संख्या व उनको देने का समय, खरपतवार नियंत्रण व खरपतवार नियंत्रण की रासायनिक दवाइयाँ व जीरे की फ़सल में बुआई से अंत तक लगने वाली संपूर्ण कीट बीमारियों से निजात पाने की बेस्ट दवाइयों के बारे में चर्चा करेंगे। यानी दोस्तों, आज के बाद आपको जीरे की खेती की कहीं पर भी अन्य वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यानी दोस्तों, यह वीडियो जीरे की खेती का एक कंप्लीट पैकेज होगा। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, जीरे की खेती की सामान्य जानकारी के बारे में बात करें तो जीरे की बुआई का समय 15 अक्टूबर से 15 नवंबर के बीच रखना है। वही दोस्तों, बुआई की दूरी के बारे में बात करें तो पौधे से पौधे की दूरी 5 सेंटीमीटर और लाइन से लाइन की दूरी 22 से 25 सेंटीमीटर के हिसाब से रखनी है और बीज को डेढ़ से तीन सेंटीमीटर गहरा बोना है। बीज दर के बारे में बात करें तो छिटकवा विधि के अंदर बीज दर 12 से 15 किलो। वही दोस्तों, लाइनों में बुआई करने पर 8 से 10 किलो प्रति हेक्टेयर के हिसाब से बीज दर रखनी है। यदि बुआई के लिए घर का बीज प्रयोग कर रहे हो तो बीज को बोने से पहले उपचारित करके ही बोवें। बीज उपचार के लिए प्रति किलो बीज पर 5 से 6 ग्राम ट्राइकोडर्मा या 2 ग्राम कार्बेंडाजिम 12 परसेंट प्लस मैनकोजेब तिरसठ परसेंट नामक फफूंदनाशक का स्प्रे करें और बीज को छांव में सुखाकर ही बीज की बुआई करें। बम्पर पैदावार देने वाली किस्मों के बारे में बात करें तो इस लिस्ट में अपनी पहली किस्म है दिनकर सीड की पोखराज। इसकी औसत उपज 10 से 12 क्विंटल प्रति हेक्टेयर के हिसाब से है और इसमें उकटा रोग कम लगता है। दोस्तों, इस लिस्ट में अपनी अगली किस्में है अवनी की 111 और 121 किस्में, जिसमें अवनी की 111 की उपज 8 से 10 क्विंटल और अवनी 121 की उपज 10 से 12 क्विंटल प्रति हेक्टेयर के हिसाब से है और इनमें भी उकटा व झुलसा रोग कम लगता है। इस लिस्ट में अपनी अगली किस्म है वेस्टर्न एग्री सीड की सी पैंतालीस और सी साठ। इसमें सी पैंतालीस कम दिनों वाली किस्में हैं, लेकिन इसकी उपज थोड़ी कम निकलती है, जबकि सी साठ एक सौ दस दिनों की किस्म है और इसकी उपज 10 से 12 क्विंटल प्रति हेक्टेयर के हिसाब से निकल जाती हैं। वही दोस्तों, बुआई से लेकर अंत तक खाद उर्वरकों की मात्रा व उनको देने के समय के बारे में बात करें तो प्रति एकड़ के अंदर बुआई के समय 4 टन गोबर की खाद के अलावा 15 किलो यूरिया और 50 किलो सिंगल सुपर फास्फेट यानी एसएसपी उर्वरक का प्रयोग करना है। और बुआई के 35 दिन बाद फिर से 15 किलो यूरिया तीन से पाँच किलो 80 परसेंट डब्ल्यू वाला सल्फ़र और 200 ग्राम थायोमेथोक्साम 25 परसेंट डब्ल्यू तीनों को सिंचाई जल के साथ में देना है। सिंचाइयों की संख्या व उनको देने के समय के बारे में बात करें तो पहली सिंचाई बुआई के तुरंत बाद लेकिन हल्की करनी है, दूसरी सिंचाई बुआई के सात दिन बाद और तीसरा पानी बुआई के तेरह से चौदह दिन बाद करना है। इसके बाद में हर 15-20 दिन के अंतराल में सिंचाई करनी है, लेकिन पकती हुई फ़सल पर सिंचाई ना करें, अन्यथा कीट बीमारियों का प्रकोप बढ़ जाएगा। यानी दोस्तों आखिरी सिंचाई पुष्पन अवस्था पर या दाना बनने की शुरुआती अवस्था पर गहरी सिंचाई करके सिंचाइयों का कार्य बंद कर देवें। वहीं दोस्तों खरपतवार नियंत्रण के बारे में बात करें तो कम से कम दो निराई गुड़ाई अवश्य करें, जिसमें पहली निराई गुड़ाई बुआई के 30 से 35 दिन बाद व दूसरी 55 से 60 दिन बाद करें। यदि आप रासायनिक दवा से खरपतवार नियंत्रण करना चाहते हो तो बुआई के समय पेंडीमिथालिन 38.7 परसेंट को 700 ml प्रति एकड़ के हिसाब से प्रयोग करें, जिससे यह खरपतवार को नहीं उगने देगी। इस लिस्ट में अपनी दूसरी खरपतवार नाशक है बायर कंपनी की राफ्ट। इसे प्रति 15 लीटर पानी के अंदर 15 से 20 ml के हिसाब से स्प्रे करें। दोस्तों इस लिस्ट में अपनी तीसरी खरपतवार नाशक दवाएँ ऑक्सीफ्लोरोपेन 23.5 परसेंट ईसी, इसे 3 से 4 ml प्रति 15 लीटर पानी के हिसाब से स्प्रे करें। दोस्तों दूसरी और तीसरी दोनों ही खरपतवार नाशक दवा का प्रयोग 28 से 30 दिन की फ़सल पर ही करें और खेत में स्प्रे के समय उचित नमी होनी चाहिए। वही दोस्तों जीरे की फ़सल में बुआई से अंत तक लगने वाली कीट बीमारियों व उनसे बचाव के उपाय के बारे में बात करें तो जीरे की फ़सल में सबसे ज्यादा मोयला यानी चेपा लगता है, जिसे माहू या एफिड के नाम से भी जाना जाता है। वही दोस्तों कुछ मात्रा में थ्रिप्स नामक हरे पीले रंग के कीट भी रस चूसते हैं। इन सभी रस चूसक कीटों से बचाव व उपचार के लिए एजाडिरेक्टिन 0.15 परसेंट को 4 से 5 ml प्रति लीटर पानी के हिसाब से स्प्रे करें। अगर यह दवा ना मिले तो प्रति 15 लीटर पानी के अंदर 10 से 15 ml Syngenta की अलिका या इमिडाक्लोप्रिड 17.8 एसएल नामक दवा का स्प्रे करें। वहीं दोस्तों जीरे की फ़सल में लगने वाली फफूंद बीमारियों के बारे में बात करें तो इस लिस्ट में अपना पहला रोग है जीरे का झुलसा या ब्लाइट रोग, जिसे रातिया या कालिया रोग भी कहते हैं। इसमें जीरे की पत्तियाँ गहरी लाल या काली पड़कर उसके किनारे मुड़ जाते हैं और बाद में पूरा पौधा झुलस जाता है। इस रोग से उपचार के लिए प्रति लीटर पानी के अंदर 2 ग्राम कार्बेंडाजिम 12 परसेंट प्लस मेनकोजेब तिरसठ परसेंट नामक फफूंदनाशक या ढाई ग्राम कॉपर ऑक्सीक्लोराइड 50 परसेंट या 2 ग्राम क्लोरोथियोनिल पिचहत्तर परसेंट डब्ल्यू तीनों में से किसी एक दवा का स्प्रे करें।
दोस्तों, इस लिस्ट में अपना अगला रोग है जीरे का विल्ट या उकटा रोग, जिसे सूखा या सूखरा रोग के नाम से भी जाना जाता है। इसमें जीरे का पौधा बिना लाल, काला, पीला पड़े बिना मुरझाकर अपने आप सूख जाता है। शुरुआत में यह रोग खेत में छुटपुट यानी कहीं कहीं दिखाई देता है, लेकिन धीरे धीरे यह उग्र रूप धारण करके पूरा खेत नष्ट कर देता है। यानी दोस्तों, यह जीरे का सबसे भयंकर रोग है। दोस्तों, यह रोग आने पर इसका उपचार बहुत ही मुश्किल है। अतः बुआई के समय ही ढाई किलो ट्राइकोडर्मा प्रति एकड़ के हिसाब से सिंचाई जल के साथ में या खाद के साथ में मिलाकर सिंचाई कर देवें, जिससे इस रोग के आने की संभावना कम हो जाएगी। वही दोस्तों, खड़ी फ़सल में इस रोग के उपचार के लिए प्रति लीटर पानी के अंदर दो ग्राम कार्बेंडाजिम बारह परसेंट प्लस मैनकोजेब तिरसठ परसेंट नामक फफूंदनाशक का स्प्रे करें। दोस्तों, इस लिस्ट में अपना जीरे का अगला रोग है पाउडरी मिल्ड्यू यानी छाछा रोग, जिसमें जीरे के पौधे पर फफूंद का सफ़ेद चूर्ण सा जम जाता है। इस रोग से उपचार के लिए 0.2 परसेंट वाला सल्फ़र चूर्ण 20 से 25 किलो प्रति एकड़ के हिसाब से हाथ से बुरकाव करें या सिजेंटा की एमिस्टार टॉप का एक एमएल प्रति लीटर पानी के हिसाब से स्प्रे करें। दोस्तों, जीरे की फ़सल में इन तीनों फफूंद रोगों व मोयला यानी चेपा की समस्या को एक ही स्प्रे में खत्म करने के लिए प्रति 15 लीटर पानी के अंदर निम्न दवाओं का स्प्रे करें, जिसमें सात एम एल सिजेंटा का स्कोर, 30 ग्राम कवच और 10 ग्राम थायोमेथोक्साम 25 परसेंट डब्ल्यू जी और साथ में इफ्को का सागरिका या पीआई का बायोविटा नामक टॉनिक चारों दवाओं को मिलाकर स्प्रे करें। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और भारतीय किसान यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि खेती बाड़ी और किसानों से जुड़ी जानकारी सबसे पहले आपके मोबाइल में पहुंच सके। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।